नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आंवला के फ़ायदों के बारे में। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आंवला सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद फल है। इसमें हमारी सेहत के लिए सभी गुणकारी मिनरल्स भी मौजूद होते हैं और विटामिन्स भी मौजूद होते हैं। दोस्तों, इसके पोषक तत्व कई प्रकार की प्रॉब्लम्स और कई प्रकार की बीमारियों से हमारा बचाव करते हैं। दोस्तों, आंवले को डाइट में शामिल करके आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। दोस्तों, आप अपनी डाइट में इसे जूस के रूप में या फिर इसका मुरब्बा बनाकर या फिर इसका अचार बनाकर या फिर इसको कच्चा भी खा सकते हैं। तो किसी भी तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और तो और दोस्तों, आयुर्वेद जो है उसमें भी आंवले को बहुत ही ज़्यादा लाभकारी शरीर के लिए बताया गया है और उसमें बताया गया है कि आंवला कई प्रकार से हमारे शरीर को फ़ायदा पहुंचाता है। तो दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्यों आंवला इतना ज़्यादा बेनिफिशियल माना जाता है शरीर के लिए और इसके क्या-क्या मेन फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आंवले में विटामिन सी पाया जाता है जो कि इम्यूनिटी और मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने का काम करता है। जी हाँ दोस्तों, आंवला कोल्ड कफ के अलावा शरीर में वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को नहीं होने देता। आंवले में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कैंसर से लड़ने का काम करते हैं। आंवले का जूस शरीर की सभी प्रक्रियाओं को कंट्रोल करता है और त्रिदोष यानी कि वात, कफ और पित्त को खत्म करता है। इनमें जितने भी दोष होते हैं इनको खत्म करता है। इसके अलावा दोस्तों, यह अस्थमा में बहुत ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। जी हाँ, आंवला सांस की बीमारियां जैसे कि अस्थमा, इन सभी को सही रखने के साथ साथ डायबिटीज़ को भी कंट्रोल में रखता है। आंवले से पाचन तंत्र भी बिल्कुल सही रहता है। इसमें मौजूद विटामिन सी को इम्यूनिटी और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट दोनों के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आपको बता दें कि ये कोलेस्ट्रॉल के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। जी हाँ, नियमित रूप से आंवले का जूस पीने से कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम होता है और शरीर सेहतमंद रहता है। इसमें पाए जाने वाला एमिनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट की वजह से आपका जो दिल है वो सही तरीके से वर्क करता रहता है, इसलिए इसे दिल के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसके लिए दोस्तों आपको बता दें कि लीवर के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। जी हाँ, आंवले में लीवर को सुरक्षित रखने के सारे गुण पाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपके लीवर को गंदा होने से या फिर लीवर को डैमेज होने से बचाता है। ये सारे शरीर से विषाक्त पदार्थों को, जितने भी गंदे पदार्थ शरीर में जमा हो गए हैं, उनको प्यूरिफाई यानी कि डिटॉक्सीफाई करने का काम करता है, बाहर निकालने का काम करता है। तो इस लिहाज से भी आंवला बहुत ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है।
इसके अलावा दोस्तों, वो लोग जिन लोगों के मुंह में छाले हैं उन लोगों के लिए भी आंवला काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। जी हाँ, हेल्थ एक्सपर्ट बताते हैं कि आंवले का रस खांसी और फ्लू के साथ साथ मुंह में छाले यानी कि अल्सर में भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल माने जाते हैं। आंवले को एक कारगर घरेलू उपाय की तरह इस्तेमाल में लिया जा सकता है और इसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, देखिए दोस्तों, दो चम्मच आंवला जूस में दो चम्मच शहद मिलाकर पीने से सर्दी और खांसी में तो हेल्प मिलती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर मुंह के छालों से आप छुटकारा चाहते हैं तो इसके लिए आपको दो चम्मच आंवले के जूस को पानी में मिलाकर उससे आपको गरारे करने हैं। ऐसा करने से मुंह के छाले बहुत जल्दी आपके ख़त्म हो जाते हैं। तो माउथ अल्सर के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। अब बात करते हैं इसके आखिरी फ़ायदे की। दोस्तों, इसका आखिरी फ़ायदा आता है बालों की जड़ों को मजबूत करने के रूप में। जी हाँ, बालों के लिए आंवला एक दवाई की तरह काम करता है। हमारे बालों की जो संरचना है वो 99% प्रोटीन का उसमें योगदान होता है। दोस्तों, आंवले में पाए जाने वाला एमिनो एसिड और प्रोटीन बालों को इंक्रीज करता है, बालों को बढ़ाता है, झड़ने से रोकता है और जड़ों को मजबूत बनाता है। तो अगर देखा जाए तो हेयर की ग्रोथ के लिए, बालों की ग्रोथ के लिए आंवला सबसे बढ़िया फल माना जाता है। इसलिए अगर बालों की कोई समस्या है तो ऐसी सिचुएशन में भी आप आंवला का सेवन जरूर करें। तो दोस्तों, देखा आपने एक आंवला और कितने सारे फ़ायदे। तो यही थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ। धन्यवाद दोस्तों।